हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारे के मंशुल वर्मा जी की एक वीडियो रिक्वेस्ट है। उन्होंने मुझसे अठारह सौ तिरानवे की एक गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था, जो खेली गई थी William Henry Pollock और S Langleben and F Colson के बीच में। फ्रेंड्स, I think यहाँ ये दो खिलाड़ी एक साथ खेल रहे थे और उनके सामने थे William Henry Pollock. Friends, William England को रिप्रेजेंट करते थे और देखते हैं कि किस तरह का कॉम्बिनेशन यहाँ चेकमेटिंग के लिए विलियम हेनरी ने लगाया। यहाँ गेम की शुरुआत ई फोर के साथ विलियम हेनरी ने की थी और वहां सामने दो खिलाड़ियों की जोड़ी Langleben और कॉल्सन की थी। उन्होंने यहाँ ई फाइव खेला, नाइट एफ थ्री हुआ, knight C six, bishop C four, knight F six, that's okay. D four लेकिन यहाँ पहले White ने किया। ई टेक्स डी फोर होना और कैसल करना यहाँ नॉर्मल मूव है, लेकिन Black ने जैसे ही यहाँ नाइट टेक्स ई फोर किया, गेम में थोड़ी सी प्रॉब्लम आई, क्योंकि White ने यहाँ रुक को ई वन स्क्वायर पर प्लेस करके सबसे पहले यहाँ इस नाइट को ही पिन कर दिया है। यहाँ इस पॉइंट पर मेरे ख्याल से ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऑब्वियस मूव जो Black का आता है वो डी फाइव का होता है। इसके बाद यहाँ हुआ bishop takes D five. Friends, यहाँ से थोड़ा सा क्रेजी गेम शुरू होता है। क्वीन टेक्स डी फाइव होने के बाद आप देख सकते हैं कि क्वीन अनडिफेंडेड है और ऊपर से नाइट फिलहाल के लिए पिन है, तो नाइट सी थ्री यहाँ White अफोर्ड कर सकता है। वो यहाँ जो अपना बिशप उन्होंने टेम्परेरीली गवाया था वो यहाँ इस नाइट के बदले में उन्हें मिल सकता है। पहले क्वीन पर अटैक है, क्वीन गई एफ फाइव स्क्वायर पर, then हुआ knight takes E four, bishop E six. यहाँ इस रुक की फायरिंग लाइन को बंद करना बहुत जरूरी था। आइदर डार्क स्क्वायर बिशप को भी लिया जा सकता था। यहाँ मैं ऐसा क्यों कह सकता हूँ, क्योंकि Black को सबसे पहले किंग की सेफ्टी पर ध्यान देना चाहिए था और इस गेम में प्रॉब्लम Black के साथ यही हुई कि उनका किंग काफी लंबे समय तक सेंटर में ही रहा। Knight takes D four, knight takes D four, queen takes D four और फ्रेंड्स क्वीन टेक्स डी फोर होने के बाद माइट भी ये रुक आ सकता था, आना चाहिए भी था डी एट स्क्वायर पर, लेकिन यहाँ Black ने एच सिक्स खेला। एच सिक्स में थोड़ी प्रॉब्लम्स है, B three then A six. In pawns को आगे बढ़ने की जरूरत नहीं थी, Black को सबसे पहले अपने किंग की सेफ्टी पर ध्यान देना चाहिए था। बिशप बी टू, White यहाँ अपने पीसेस को डेवलप करता जा रहा है, लेकिन Black के पास अभी भी चांस था इस रुक को डी एट स्क्वायर पर ले जाने का, लेकिन यहाँ ए फाइव इस मूव की तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं। अब लगता है कि हाँ प्रॉब्लम थी Black की गेम में। यहाँ अब White की गेम बिल्कुल परफेक्ट लॉन्च पैड पर आ चुकी है आने वाला चेकमेटिंग कॉम्बिनेशन ढूंढने के लिए। यहाँ विलियम ने किया rook at A goes to T, then हुआ एफ सिक्स नो यूज क्योंकि queen D seven, bishop takes D seven, straight forward अपनी क्वीन सेक्रीफाइस ये क्यों, नाइट डी सिक्स चेक के लिए। यहाँ कह सकते हैं कि ये क्वीन White को मिल ही गई है और कम से कम अब Black के किंग के जाने के लिए सिर्फ और सिर्फ ये डी एट स्क्वायर ही बचा है, किंग या डी एट स्क्वायर पर। मुझे लगा बिशप के पिन होने की वजह से अब यहाँ मटेरियल गेन में White आ सकता है, लेकिन नाइट एफ सेवन। फ्रेंड्स यहाँ है कॉम्बिनेशन सारा इस गेम का। किंग के लिए बचा है सी एट स्क्वायर, then हुआ rook E eight check, marvellous move.
Bishop take C eight force है, लेकिन रुक डी एट चेक का कोई भी इलाज अब ब्लैक के पास नहीं। फ्रेंड्स, क्या कमाल की गेम थी, सिर्फ 19 मूव में क्या शानदार चेकमेट। मैं अंशुल वर्मा जी का एक बार फिर दोबारा धन्यवाद देना चाहूँगा जिन, जिन्होंने इतनी गजब की गेम हम सभी लोगों को बताई। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों को ये गेम और ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.